हाय एवरीबॉडी, जैसा कि आपको पता है RBI Grade B के syllabus में थोड़े बहुत चेंजेस हुए हैं और जिस दिन नोटिफिकेशन आई थी डिटेल्ड वाली, तो हमने आपको इन्फॉर्म किया था कि जो भी चेंजेस हुए हैं हम उसे अपने चैप्टर्स में इनकॉर्पोरेट करेंगे और अकाउंट्स के जितने भी टॉपिक्स थे वो ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। सो वो कहाँ हुआ है, जिन्होंने हमारा कोर्स ले रखा है आ, उनके लिए मैं एक बार शो कर देता हूँ कि आपको कहाँ पे जाके वो जितने भी चेंजेस हुए हैं अभी फ़िलहाल तक वो रिफ्लेक्ट होंगे। तो सबसे पहले डैशबोर्ड पे आके आप RBI Grade B के कोर्स में आना और वहाँ पे आपको RBI study notes, in fact study notes और रिवीजन नोट्स ये दोनों जा चुके हैं, ठीक है। uh, जो चैप्टर वाइज क्वेश्चंस होते हैं वो भी आपको कुछ ही दिनों में मिल जाएंगे, तब तक आप पूरे चैप्टर्स को पहले रेडी कर लो जितने भी चैप्टर्स हो रखे हैं अभी। तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, uh, ये हो सकता है स्क्रीन साइज आपको थोड़ी छोटी दिख रही हो तो मैं इसे बढ़ाता हूँ ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो। ओके, तो स्टडी नोट्स में आने के बाद आ, जैसे कि पता होगा आपको कि ईएसआई में कोई चेंज हुआ नहीं है। जो सोशल इशूज़ हैं उसको ज़रूर उन्होंने थोड़ा सा ट्रिम कर दिया है। कुछ सब टॉपिक्स थे जो कि पहले लिखे होते थे, अब वो नहीं है, लेकिन अभी भी आपको सेम चीज़ें पढ़नी है, क्योंकि अगर मान लो सोशल इशूज़ मेंशन्ड है syllabus में तो उसमें जेंडर इशूज़, सोशल जस्टिस, ठीक है, उसके बाद एजुकेशन, हेल्थ, ये सारा आता है। फर्दर आप देख पाओगे यहाँ पे कि इसी में आपको नीचे इकोनॉमिक सर्वे और बजट के डॉक्यूमेंट्स भी मिल जाएंगे और जो हमने अभी रिसेंटली बनाया था न्यू फॉरेन ट्रेड पॉलिसी का कंटेंट, वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। बाकी आ, ये तीनों टॉपिक्स हमारे टेलीग्राम चैनल पे या फिर ब्लॉग पे ऑलरेडी अपलोडेड है, तो आप चाहो तो वहाँ पे इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। ओके, जो चेंजेस हुए हैं फिनांस में, सो अकाउंट्स के थ्री चैप्टर्स ये आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, basics of accounting, cash flow and fund flow, उसके बाद financial statement analysis and ratios. तो अकाउंट्स का पूरा पूरा कंप्लीट है ये, ठीक है, अकाउंट्स पूरा का पूरा अपलोड हो चुका है, तो ये आप जल्दी से पढ़ना स्टार्ट कर दो। आ, मैं आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं कि इसमें बहुत बेसिक लेवल से स्टार्ट किया, जैसे कि आप देख सकते हो अकाउंटिंग की मीनिंग क्या है, क्या क्या इसके एस्पेक्ट्स हैं, ठीक है। तो आप देखोगे कि बहुत ही बहुत ही बेसिक लेवल से स्टार्ट है, ठीक है। ये I think इसमें कुछ इशू आ रहा है, हाँ, ये बहुत ही बेसिक लेवल से स्टार्ट है, राइट। तो जितने भी इसके की टर्म्स हैं वो सारा कुछ हुआ है इसमें एक्सप्लेन। उसके बाद अकाउंटिंग के जितने प्रिंसिपल्स होते हैं इस पे आते भी है क्वेश्चंस, जैसे सेबी में भी क्वेश्चंस आए थे और अभी आईएफएससी का एग्जाम हुआ था उसमें भी आया था ये, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस आते हैं, टाइप्स ऑफ अकाउंट्स, उसके बाद अकाउंटिंग का रोल क्या है, ठीक है, उसके बाद ट्रांजेक्शन्स के कितने टाइप हैं, एक्सपेंडिचर, रिसीट्स, ये सब आपने बजट में भी पढ़ रखा होगा, तो वो आपको यहाँ पे डिटेल में मिलेगा। ठीक है, उसके बाद अकाउंटिंग साइकिल में आते हैं तो जर्नल एंट्री, लेजर एंट्री और फिर बाद में ट्रायल बैलेंस होता है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे एक्सप्लेन मिलेगी। तो देख सकते हो आप कि बहुत ही बेसिक लेवल से इसमें कवर्ड है, थोड़ा बहुत अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को भी समझा रखा है। ये बहुत डिटेल में नहीं बताया हमने, बस लिस्ट बताई है और उसमें क्या क्या चेंजेस हुए हैं, जैसे कुछ कुछ स्टैंडर्ड ऐसे हैं जिसे कि बाद में रिमूव किया गया था, तो वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा जितना रिक्वायर्ड है। rbi एग्जाम में आपसे स्टैंडर्ड के ऊपर डिटेल क्वेश्चन नहीं पूछने वाले। ठीक है, तो तीन चैप्टर्स हो गए अकाउंट्स के। अब इसके अलावा जो रह जाता है, जैसे कि आप में से बहुतों का ये डाउट था कि हम फिनटेक को, फिनटेक पहले था, अब उसको रीनेम कर दिया गया है role of IT in banking and finance, right. So recent developments में हमने बहुत सारी चीज़ें दे रखी थी पहले भी, लेकिन अब क्योंकि ये चैप्टर फिनटेक को हटा के उन्होंने इसको रीनेम किया है, सो हम इसको अलग से चैप्टर बना रहे हैं, वो भी अपलोड हो जाएगा। इनफैक्ट इनफैक्ट जो चैप्टर सिक्सटीन होगा फिनांस का, वो आपका रोल ऑफ IT के ऊपर ही होगा और ये चैप्टर भी दो दिनों के भीतर अपलोड हो जाएगा, तो आप वहां से रीड कर पाओगे। लेकिन अभी के लिए जितने चैप्टर्स हो चुके हैं अपलोड, वो आप रीड करो। धीरे धीरे जैसे जैसे जो भी कंटेंट हम हम अपडेट करेंगे उसके बारे में आपको इन्फॉर्म करेंगे, वो चाहे मेल के थ्रू हो या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल पे, राइट। सो अभी जितना हो चुका है आप प्लीज़ उसको पढ़ना स्टार्ट करो। बहुत जल्दी ये तीनों चैप्टर पे चैप्टर पे बेस्ड जो हमारे आ, क्या बोलते हैं क्विज होंगे, आ, वो भी आपको बहुत ही जल्दी इसमें अपलोड हुए दिख जाएंगे। तो पहले आप चैप्टर रीड करना, उसके बाद उसके क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना, और उसके बाद जो रिसेंट चेंजेस हुए हैं सिलेबस में उसके उसके अकॉर्डिंग फिर हमें क्वेश्चंस को भी थोड़ा सा देखना रहेगा कि मॉक्स में वो टॉपिक से भी क्वेश्चन रहे। ठीक है, तो सोशल इश्यूज में जो चेंजेस हुए हैं वो एक्चुअली में कोई चेंज है नहीं, बस उन्होंने थोड़ा सा शॉर्ट किया है उसे। आ, बाकी फिनांस की बात करें तो हाँ, अकाउंट्स के क्वेश्चन आपको फेज टू के मॉक्स में मिलेंगे, ओके। एंड उसके बाद जो थोड़ा बहुत इधर उधर से मॉडिफिकेशन हुआ है तो सारी चीज़ें, मतलब ग्लोबल ग्लोबल फाइनेंशियल मार्केट हो, इसके ऊपर भी आपको मॉक्स में क्वेश्चन मिलेंगे। सो, जो भी चेंजेस हैं हम टाइम टू टाइम आपको इन्फॉर्म करेंगे, राइट। तो इस वीडियो में मुझे इतना ही बताना था, आगे हम जो भी चेंज करेंगे उसके बारे में आपको इन्फॉर्म करेंगे। Thanks for watching.